ओम नमो भगवते वासुदेवाय। मित्रों, Anokha Sangam का पंचांग में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं पंचांग के विषय में। आज के पंचांग में तिथि, वार, नक्षत्र, योग और करण की विस्तृत जानकारी के साथ साथ आज का शुभ समय अभिजीत मुहूर्त व अशुभ समय राहु काल, आज के दिन और रात का चौघड़िया और आने वाले दिनों के व्रत और त्योहारों के बारे में पूरी पूरी जानकारी मिलती है। आइए जानते हैं आज का शुभ पंचांग।
आज की तारीख दो जुलाई दो हज़ार बीस, आज का वार गुरुवार। आज आषाढ़ माह के शुक्ल पक्ष की द्वादशी तीन बजकर सोलह मिनट दोपहर तक रहेगी। उसके बाद त्रयोदशी तिथि लागू हो जाएगी। दो जुलाई दो हज़ार बीस के सूर्योदय का समय रहेगा पाँच बजकर सत्ताईस मिनट सुबह, सूर्यास्त का समय रहेगा सात बजकर तेईस मिनट शाम को, चंद्रोदय का समय रहेगा चार बजकर अड़तीस मिनट शाम को, चंद्रास्त का समय रहेगा तीन बजकर इकतीस मिनट अगले दिन सुबह तक। आज का नक्षत्र अनुराधा एक बजकर चौदह मिनट अगले दिन मध्यरात्रि तक रहेगा। उसके बाद ज्येष्ठा नक्षत्र लागू हो जाएगा। आज सूर्य मिथुन राशि में और आज चंद्रमा वृश्चिक राशि में है, इसलिए सूर्य राशि मिथुन और चंद्र राशि वृश्चिक होगी। आज का पहला करण बालव तीन बजकर सोलह मिनट दोपहर बाद तक रहेगा। आज का दूसरा करण कौलव दो बजकर चौदह मिनट अगले दिन सुबह तक रहने वाला है। बालव करण व्यक्ति को धार्मिक स्वभाव प्रदान करता है। इस करण में जन्म लेने वाला व्यक्ति धर्म कर्म में अटूट विश्वास रखता है और धर्म यात्रा और तीर्थ यात्रा के द्वारा अपने जीवन को सफल बनाने का प्रयास करता है। इस करण के जातक अच्छी शिक्षा प्राप्त करते हैं और ये जीवन में काफी धन भी अर्जित करते हैं और धन धान्य से पूर्ण सुखी जीवन व्यतीत करते हैं। कौलव करण में जन्म लेने वाले व्यक्ति का स्वभाव मिलनसार होता है। इस करण में जन्मे व्यक्ति सबसे प्रेमपूर्ण और स्नेह युक्त व्यवहार करते हैं। इनके मित्रों की संख्या भी बहुत अधिक होती है और मित्रों से इन्हें समय समय पर अनुकूल सहयोग और लाभ भी प्राप्त होता है। इस करण के जातक बहुत ही स्वाभिमानी होते हैं और किसी भी हाल में अपने स्वाभिमान पर आंच नहीं आने देते। आज का योग साध्य आठ बजकर पच्चीस मिनट सुबह तक है, उसके बाद शुभ योग आ जाएगा। दिशाशूल की बात करें तो दक्षिण दिशा में दिशाशूल माना गया है। आइए जानते हैं साध्य योग के बारे में। आपको यदि किसी से कोई विद्या या कोई विधि सीखनी हो तो यह योग अति उत्तम है। इस योग में कार्य सीखने या करने में खूब मन लगता है और पूर्ण सफलता भी मिलती है।
आज का शुभ समय, आज का अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट सुबह से बारह बजकर तिरपन मिनट दोपहर तक रहेगा। विजय मुहूर्त का समय दो बजकर पैंतालीस मिनट दोपहर से तीन बजकर चालीस मिनट दोपहर तक है। ब्रह्म मुहूर्त का समय चार बजकर पांच मिनट सुबह से चार बजकर छियालीस मिनट सुबह तक माना गया है। आज का अशुभ समय, आज का राहु काल दो बजकर दस मिनट दोपहर से तीन बजकर चौवन मिनट दोपहर तक रहेगा। यमगंड काल की बात करें तो पांच बजकर सत्ताईस मिनट सुबह से सात बजकर बारह मिनट सुबह तक यमगंड काल है। इस समय में किसी भी प्रकार का शुभ और मांगलिक कार्य शुरू ना करें। सही परिणाम लेने के लिए किसी भी काम को शुभ समय में शुरू करें। दिन का चौघड़िया में शुभ समय रहेगा पांच बजकर सत्ताईस मिनट सुबह से सात बजकर ग्यारह मिनट सुबह तक। चर समय अर्थात सामान्य समय दस बजकर चालीस मिनट सुबह से बारह बजकर चौबीस मिनट दोपहर तक रहेगा। लाभ का समय बारह बजकर चौबीस मिनट दोपहर से दो बजकर नौ मिनट दोपहर तक रहेगा। अमृतकाल का समय दो बजकर नौ मिनट दोपहर से तीन बजकर चौवन मिनट दोपहर तक रहेगा और शुभ समय पांच बजकर अड़तीस मिनट से सात बजकर तेईस मिनट शाम तक रहने वाला है। कोई भी काम इन दिए गए शुभ चौघड़िया में ही शुरू करना चाहिए। आइए जानते हैं आज के रात का चौघड़िया। अमृत समय रहेगा सात बजकर तेईस मिनट से आठ बजकर अड़तीस मिनट शाम को। चर समय रहेगा आठ बजकर अड़तीस मिनट शाम से नौ बजकर चौवन मिनट शाम तक। लाभ समय होगा बारह बजकर पच्चीस मिनट मध्यरात्रि से एक बजकर चालीस मिनट मध्यरात्रि तक। शुभ समय होगा दो बजकर छप्पन मिनट मध्यरात्रि के बाद से लेकर चार बजकर ग्यारह मिनट अगले दिन सुबह तक। अमृतकाल का समय होगा चार बजकर ग्यारह मिनट सुबह से पांच बजकर सत्ताईस मिनट अगले दिन सुबह तक।
मित्रों, ये था आज का शुभ पंचांग। आज बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए अपडेट नई वीडियो के साथ। तब तक देखते रहे Anokha Sangam का चैनल और इसे ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।